इस प्रेजनेशन में हम बेसिक लर्निंग की बात करेंगे एड़ोग प्रेमर की जैसे हाउ टू इंपूर्ट कैसे इंपूर्ट वाली चीजों को सूर्स सेक्षन में फैक्टे कैसे सूर्स से टैम लाइन एंड टैम लाइन से प्रिविव करते हैं हाला कि ये चारो चीज मैं पिछली presentation में बता चुका हूँ लेकिन थोड़ा सा description में और clear cut बताऊँगा सो आओ चलते हैं screen पे, सो देखो import, import में अगर हम media पे triple click करें, double click करें, sorry तो हमें बहुत सारे imports के section मिल जाते हैं, जैसे मैं कोई footage देखनी है कोई सो मैंने यहां से कुछ एक, दो, एंड तीन, तीन footage निकाली एंड open कर ली, एक तरीका ये, ठीक है, दूसरा तरीका मैं बता चुका हूँ, drag and drop मैं पिछली presentation में बता चुका हूँ, इधर भी बताना है, तो यह और बहुत बतायता हूँ, simply इसको drag करो, premiere पे लेके जाओ, hang हो गया क्या, and copy, तो यह इधर भी import हो जागी, ठीक है, किसी वीडियो को delete करना है, पकड़ो, backspace दबाओ, या delete दबादो, so video आपकी delete हो जाएगी, तीनों वीडियो आगी, double click किया, source panel पे आगी, source panel पे I and O, जैसे मैं इसको play करता हूँ, so मैं चाहता हूँ कि मैं यहां से वीडियो लू, so I दबाया मैंने, and चाहता हूँ यहां तक लू, O दबाया, so इतनी वीडियो हमने, with audio, अगर सिर्फ वीडियो वीडियो चाहिए, drag only video, ठीक है, अगर दोनों चाहिए, तो इसको मैं हटा देता हूँ फिलाल, दोनों चाहिए, तो पकड़ो सीधा, उपर से end लेके हो, drag audio and video, नीचे आ रही है आपकी audio, A1, and video, V1, ठीक है, और वीडियो दालने होगे, उपर भी दा सकते हैं, मर्जी आपकी, इसके बाद चलते अगे, ऐसी simply मैं सीधी यहां से simply drop कर रहा हूँ, हर वीडियो को edit नहीं कर रहा हूँ, हर वीडियो को मैं को जरूरत नहीं है, इसको ही मालूम है, इस वीडियो में मैं चाहता हूँ, यहां से शुरू हो, यहां तक आए, ओ, ठीक है, तो यह वीडियो मैंने import कर ली, अब बस्तियां शुरू, चर्च को हटा देते हैं, चर्च अच्छा नहीं लग रहा बीच में, बस्तियां शुरू and बच्चे खेल रहे हैं, बस्तियों के बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है, अब यह बहुत, दो मिंट की वीडियो लेकिन यह भाग बहुत तेज रहा कर सर, वो इस देख रहे हैं, अब साथ मिंट की वीडियो सीधी में को टाइम लाइन में देख रहे हैं, अगर मैं इसको अंदर की तरफ कीज़ दू, तो मैं सिर्फ तीन मिंट की वीडियो अपनी टाइम लाइन पर देख पा रहा हूँ, हाना, सो जितने मिंट की वीडियो तुमें देख को simply अगर मैं audio भी देखना जाता हूं कि कितनी range आ रही है मेरी audio को सो मैं इधर से आप डाउन करूंगा तो मेरेको audio भी clear cut दिखनी शुरू हो जेगी इसको थोड़ा से ऐसे कर देते हैं जो आपको clear cut देखता रहे कि मैं कर क्या रहा हूं यहां से देखो अब आपको video भी timeline timeline से अब final video हमारी final video हमारी program panel पर आचुकी है and अब हम अपनी video play करते है space bar से and video हमारी चल चुकी है so यह था हमारा एक basic learning का एक चोटा सा part so I hope आपको समझाया होगा so that's all for this presentation thank you and अगर अच्छा लगे तो please like share subscribe सरूर करना so that's all for this presentation thank you